क्या कहा? 50,000 का केक? आपने भी यही सुन के इस वीडियो को क्लिक किया होगा, राइट? तो जी हाँ, आज जो मैं केक बनाने जा रही हूँ ना, वो है एक 50,000 रुपये का केक। सच में इस केक के अंदर मैंने ऐसी एक चीज़ डाली है, एक ऐसा surprise gift डाला है जिसकी वजह से इसकी जो वैल्यू है ना वो हो जाती है पूरे 50,000 रुपये की। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी पूरा step by step video. बने रहिए मेरे साथ एंड तक। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल homemadebysweta पे। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है ना वो पूरा surprise gift के साथ भरा हुआ वीडियो है, जिसके अंदर आपको एक ऐसा नया टेक्निक सीखने को मिलेगा जिसमें हम केक के अंदर एक surprise gift डालने वाले हैं और वो surprise gift है ये गोल्ड चेन। जी हाँ, मैं ये आपको पहले नहीं दिखाने वाली थी, लेकिन अभी मुझे इसके साथ ही मेरा tutorial शुरू करना है, इसलिए मैंने आपको दिखा दिया। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इस ज्वेलरी बॉक्स के नाप के हिसाब से हम हमारे mould का साइज़ पहले तो फिक्स करेंगे। तो पहले हमें क्या करना है, बेक करने के पहले देख लेना है। तो यहाँ पे मेरे पास दो मोल्ड्स हैं, एक 7 इंच का और एक 8 इंच का। तो मैं दोनों पे इसको रख के देख रही हूँ कि साइड में कितना जगह बचता है। तो 7 इंच में भी अगर ये फिट करूँगी तो ये क्या हो रहा है कि एग्जैक्टली वहाँ पे फिट हो रहा है। तो जब मैं इसको काटूँगी ना केक को, बॉक्स को अंदर रखने के लिए, तो मेरा केक कट के फट जाएगा। इसलिए मैं थोड़ा सा गैप रखते हुए 8 इंच का केक mould अभी ले रही हूँ। तो ये हो गया हमारा केक mould का सिलेक्शन जो मैंने लिया है 8 इंच का cake टिन। अब हम क्या करेंगे, इस बॉक्स को हम प्रिपेयर करेंगे, क्योंकि हम डायरेक्टली केक में तो plastic का नहीं डाल सकते ना। तो मैं ये फूड ग्रेड जो हमारा क्लिंग रैप आता है ना, उसकी मदद से उसे पूरा का पूरा इस तरह से अच्छे से रैप कर रही हूँ, ताकि जब वो गिफ्ट खोले तो ये रैपर निकाल देंगे और उनके पास एक क्लीन डब्बा रहेगा उनके हाथ में और वो गिफ्ट को आराम से खोल सकते हैं। तो ये हो गया हमारा प्रिपेयर गिफ्ट बॉक्स जो हम डालने वाले हैं हमारे केक के अंदर। तो चलिए अभी केक बैटर बनाना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने पूरा ले लिया है 1 कप भर के गुनगुना पानी और अब इसके अंदर मैं डालूँगी 1 कप भर के शुगर। तो ये शुगर पाउडर मैंने डाला हुआ है और पानी थोड़ा सा गुनगुना है तो वो आराम से पहले इसमें डिज़ोल्व हो जाएगी। हमने गुनगुना पानी इसलिए लिया है क्योंकि मैं यहाँ पे कोको पाउडर यूज़ करूँगी, तो कोको पाउडर अच्छे से ब्लूम हो जाए ना, इसलिए हमने यहाँ पे गुनगुना पानी लिया है। अब मैंने उसमें मिला दिया है 1/3 कप ऑफ ऑयल और अब मैं तीनों को अच्छे से मिलाने के बाद 1/4 कप जितना डालूँगी कोको पाउडर। ध्यान रहे हमारा पानी जो है गुनगुना है, जिसकी मदद से जो कोको पाउडर है ना वो अच्छे से स्मेल करेगा और वो ब्लूम करेगा। अब मैंने इसमें डाला है 1.5 कप जितना आटा, तो लेकिन ये मेरा आधे कप का मेजरमेंट था इसलिए मैं इसे 3 बार डालूँगी। तो मैंने आटा डाल दिया है। अब मैं डालूँगी हाफ टी स्पून सॉल्ट, 1 टीस्पून जितना baking पाउडर और हाफ टी स्पून जितना baking सोडा। सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स का नाप मैंने नीचे लिखा हुआ है, आप वहाँ से नोट डाउन कर सकते हैं। तो सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है एक विस्क की मदद से और अभी हम एक लम्प फ्री बैटर रेडी कर लेंगे इस तरह से। अब इसमें जाएगा 1 टीस्पून जितना वनीला एसेंस और 1 टेबलस्पून जितना विनेगर।
फिर से एक बार हमें अच्छे से मिला लेना है। और अब मैं इस विस्क को निकाल के स्पैचुला की मदद से सारे के सारे बैटर को फिर से एक बार अच्छे से मिला रही हूँ। देखिए हमारा बिल्कुल स्मूथ सा बैटर रेडी हो चुका है। अब हमारा cake टिन था उसको मैंने ऑयल और आटे की मदद से डस्टिंग कर दिया था और उसमें मैंने डाला है पार्चमेंट पेपर। तो इसमें मैं, मैं पूरा बैटर को पोर कर लूँगी और इसे हम बेक करने रख देंगे 180 डिग्री प्री हीटेड ओवन के अंदर 40 टू 45 मिनट्स के लिए। आप इस केक को गैस के ऊपर भी बना सकते हैं, थिक बॉटम वाले कढ़ाई में इसको बना सकते हैं। कढ़ाई को 10 मिनट के लिए प्री हीट करना है और सेम टाइम के लिए आपको उसे बेक करना है। तो 45 मिनट्स के बाद मेरा जो केक है वो बेक होके आ चुका है और मेरा जो स्क्यूअर है वो भी एकदम अच्छे से क्लीन बाहर आया है। तो अब हम इसे ढक के कूल होने तक रख देंगे। अब जब तक ये ठंडा हो रहा है मैं गनाश की तैयारी कर लेती हूँ। तो गनाश के लिए मैंने यहाँ पे टू इज़ टू वन का रेशियो लिया है, मतलब कि अगर 170 ग्राम मैं चॉकलेट ले रही हूँ तो मुझे उसका आधा प्रमाण में क्रीम लेना पड़ेगा। तो दोनों को मैंने माइक्रोवेव में हीट कर लिया है और जब मिलाने के बाद गनाश रेडी हो जाता है तो इस तरह से plastic क्लिंग रैप जो होता है ना फूड सेफ, उसे हमें कवर करके 2-3 घंटे के लिए रेस्ट देना है। अब ये जो ट्रोपोलाइट की क्रीम है मैं उसको यूज़ कर रही हूँ, लेकिन ये जो मेरा डिब्बा है ना वो मैंने अभी अभी फ्रिज से निकाला है। तो मैं नहीं चाहती कि पूरे के पूरे डब्बे को मैं पहले थॉ करूँ, मतलब कि पूरा उसको रूम टेम्परेचर पे आने दूँ, उसके बाद मैं केक को निकालूँ, केक के लिए क्रीम निकालूँ। इससे अच्छा है कि मैं केक में जितना यूज़ होने वाला है उतना क्रीम पहले निकाल लूँ। तो मैंने 200 ग्राम क्रीम निकाल लिया था और उसे अच्छे से बीट कर लिया था। बाकी बचे पैकेट को आप अच्छे से पैक करके फ्रीज़र में वापस से स्टोर कर देना है। अब हम हमारे केक को रेडी करेंगे। तो उसके पहले मैं क्या करूँगी, केक का मेजर ले लूँगी, वेट ले लूँगी। तो मेरा जो केक का स्पंज है वो बना है 600 ग्राम का, तो उसे मैंने तीन हिस्सों में डिवाइड कर लिया है इस तरह से। देखिए पूरा अच्छे से क्रम और केक कट के बाहर आ चुका है हमारा। अब मैं 12 इंच का केक mould ले केक बेस ले रही हूँ, उसे भी मैंने नाप लिया था पहले। तो अब मैं क्या करूँगी, क्रीम और गनाश दोनों को मिला के मैं पहले चॉकलेट क्रीम रेडी कर लूँगी। उसे साइड में रख लिया है और हमने जिस plastic रैप से हमारे गनाश को कवर किया था ना, उसी को मैंने मेरे बेस के ऊपर इस तरह से लगा दिया है ताकि हमारा गनाश वेस्ट ना हो। अब पानी लगाने के बाद हम क्या करेंगे, सोकिंग के बाद इस तरह से गनाश डालेंगे, ऊपर से चॉकलेट क्रीम डालेंगे और चॉकलेट क्रीम को फैलाने के बाद हम उसके ऊपर वापस से गनाश डालेंगे। तो ये हो जाएगा हमारा चॉकलेट फ्लेवर रेडी। यहाँ पे मैंने जो चॉकलेट लिया है ना, वो लिया है मैंने प्योर चॉकलेट। आप चाहे तो आपका गनाश जो है वो कंपाउंड से भी बना सकते हैं।
फिर से हमें वही स्टेप्स दोहराने हैं और इस तरह से मैंने तीनों लेयर्स को अच्छे से रेडी कर लिया है और उसे क्रम कोट कर लिया है। ऊपर के लेयर में काफ़ी अच्छे से मैंने गनाश डाल के उसे फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया है। अब जब तक फ्रिज में सेट हो रहा है, मैं जो फॉन्डेंट के हमारे एलिमेंट्स हैं उनको रेडी कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ब्लू फॉन्डेंट को इस तरह से पट्टी में काट लिया है और मुझे इस तरह के उस पर ट्विस्ट देके डिज़ाइन बनानी है। तो यहाँ पे मैंने लाइट ब्लू, डार्क ब्लू और ब्लैक तीन कलर लिए हैं और जो लड़का है उसकी बर्थडे सिक्सटीन्थ बर्थडे था, तो मैंने वन और सिक्स नंबर्स को भी इस तरह से आ, काट लिया है और उनको बैक में भी मैंने डबल कलर देने के लिए ब्लैक कलर का फॉन्डेंट यूज़ किया है। अब मेरा केक जो है ना वो आधे घंटे से फ्रिज में सेट हो रहा था, तो मैं क्या करूँगी, मेरे ज्वेलरी बॉक्स के हिसाब से पहले उसमें लाइन बना दूँगी और दो लेयर तक के केक मैंने इस तरह से निकाल लिया है। दो लेयर तक नीचे जाना है आपको ताकि आपका बॉक्स अच्छे से फिट हो जाए। एक बार आपका लेयर अच्छे से निकल जाए उसके बाद मैंने अंदर की साइड को भी गनाश लगा के 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ा था। अब ये अच्छे से सेट हो चुका है। मेरा जो बॉक्स है वो आराम से अंदर जा रहा है और हमने जो काट के रखा था ना बाकी वाला केक, उसको आपको फेंकना नहीं है, उसी को हमें क्या करना है, इस तरह से वापस से इसके ऊपर फिक्स करना है और जो बचे हुए गैप है ना उसमें छोटे-छोटे से cakes के टुकड़े भर के आपको इसे कंप्लीट कर देना है। फिर से उसके ऊपर गनाश से फिनिशिंग टच दे देना है और ये हमारा केक किसी को पता भी नहीं चलेगा कि हमने इसके अंदर 49,000 की ज्वेलरी डाली है। तो ये हो गया हमारा केक का बेस रेडी। अब हम बाहर के लेयर को क्या करेंगे, फ्रॉस्टिंग करेंगे। तो मैं वाइट कलर की क्रीम से इसे इस तरह से फ्रॉस्टिंग कर रही हूँ और उसके साथ ही मैं ये कोम ले रही हूँ स्क्रेपर में, जिसकी मदद से मैं बीच में खड्डे बना रही हूँ जिसमें मैं दूसरे कलर का क्रीम डालूंगी। जी हाँ, मैं वाइट और ब्लू कलर के पट्टे वाले डिज़ाइन बना रही हूँ। तो क्रीम भरने के बाद हमें फिर से सादे स्क्रेपर की मदद से इस तरह से हमारे केक के टेबल को घुमाना है ताकि इस तरह की वाइट और ब्लू कलर की पट्टी के डिज़ाइन बन जाए। ऊपर के पार्ट में मैं जो आ, कोम आता है ना जिगजैग वाला, उसकी मदद से ये डिज़ाइन बना रही हूँ। तो ऊपर की डिज़ाइन भी हमारी रेडी है, साइड में स्ट्राइप्स भी हमारे रेडी है। तो ये केक हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम फॉन्डेंट जो टॉपर्स है ना उसको इसके ऊपर सजाएंगे। तो मैंने यहाँ पे ब्लू, ब्लैक और डार्क ब्लू कलर से स्टार्स को कट कर लिया था और उनके पीछे मैंने वायर लगा के चॉकलेट मेल्ट करके उसे चिपका दिया था। अब मैं क्या करूँगी, क्योंकि मुझे वायर को खड़ा रखना है ना, केक के ऊपर। तो अगर आप ऐसे ही उसे छोड़ दोगे तो वायर हैवी होने की वजह से वो गिर सकते हैं। तो मैंने केक के अंदर एक छोटा सा स्ट्रॉ डाला है और उस स्ट्रॉ के बीच में मैंने तीन तीन स्टार्स को इकट्ठा करके उसमें डाला हुआ है। बाकी के एलिमेंट्स जो मैंने हमने रेडी किए थे उसको इस तरह केक पे सजा रही हूँ। थोड़े से ब्लू कलर के पर्ल्स डाल रही हूँ, थोड़े से वाइट कलर के छोटे छोटे पर्ल्स भी डाले थे और ये मेरा केक जो है बिल्कुल रेडी हो गया है। उम्मीद है आप सबको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करना ना भूलें। बेल नोटिफिकेशन दबा देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, मेरे फ्यूचर के सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो कलर में बच्चे का नाम भी रेडी कर लिया था और ये हमारा केक जो है पूरा रेडी हो चुका है। किसी को पता भी नहीं चलेगा कि इसके अंदर surprise gift रखा हुआ है। तो ये जो वीडियो है ना, मुझे क्लाइंट ने शेयर किया था, जिसके अंदर वो दिखा रहे हैं कि जब गिफ्ट निकला तो जो उनका बेटा था वो बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज़ हो चुका था और उन्हें बहुत ही पसंद आया ये गिफ्ट। तो ये जो चेन थी जी जो हमने केक के अंदर डाली थी। Thank you so much for watching my video. Please share it with your friends and relatives और मुझे सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें।